प्राचीन समय में विजयनगर नाम का एक नगर था। उस नगर के महाराजा का नाम कृष्णदेव राय था। महाराज के मंत्रिमंडल में एक मंत्री थे जिनका नाम था तेनाली रामा। तेनाली रामा अपने चातुर्य का प्रयोग करके महाराज को हर बार आश्चर्यचकित कर देते थे। एक बार तो ऐसा हुआ कि तेनाली रामा ने अपनी बुद्धि से महाराज के फैसले को ही बदल दिया और निर्दोष को सजा पाने से रोक दिया। एक बार महाराज कृष्णदेव राय को किसी कारणवश काश्मीर राज्य जाना पड़ा। वहां पर महाराज को एक पौधा बहुत पसंद आ गया। उसके सुनहरे फूलों को देखकर महाराज बहुत प्रसन्न हो गए और वह फूल महाराज के मन को बहुत ज़्यादा भा गए। वहां से आते वक्त महाराज उस फूल का एक पौधा अपने साथ लेकर विजयनगर लौटे। विजयनगर में आते ही महाराज ने राज्यमाली को बुलाया और कहा,
इस फूल को हमारे बगीचे में ऐसी जगह लगाओ जिसे मैं सुबह उठते ही अपनी खिड़की से देख सकूं और फूल का विशेष रूप से ख्याल रखा जाए और इस फूल को यदि कुछ भी हो गया तो मैं तुम्हें मृत्यु दंड दे दूंगा।
राज्यमाली ने महाराज की बात को मानते हुए उस सुनहरे पौधे को बगीचे में महाराज की खिड़की के सामने लगा दिया, जिससे कि महाराज सुबह सुबह उठते ही उस फूल को देख सकें। महाराज सुबह उठते सबसे पहले उस सुनहरे फूल को देखते और उसके बाद ही अपने कार्य आरंभ करते थे। उसे बिना देखे तो महाराज राज्यसभा में जाते ही नहीं थे। यदि महाराज को किसी कारणवश राज्य से बाहर जाना पड़े तो महाराज उस सुनहरे पौधे को नहीं देख पाने के कारण बहुत विचलित से रहते थे। एक दिन सुबह जब महाराज ने उस पौधे को अपनी जगह नहीं पाया तो वह गुस्से से आग बबूला हो गए और माली को बुलाकर कहने लगे,
वह सुनहरा पौधा कहाँ है?
माली ने धीरे से जवाब दिया, महाराज, उस पौधे को कल शाम को मेरी बकरी खा गई। महाराज ने यह सुना तो बिना सोचे समझे ही उस माली को मृत्यु दंड की सजा सुना दी। जब माली की पत्नी को यह पता लगा तो वह बहुत घबरा गई। फिर उसने हिम्मत से काम लिया और वह न्याय की गुहार लेकर राजमहल पहुंची। किंतु महाराज इतने गुस्से में थे कि उसकी एक भी न सुनी। जब माली की पत्नी निराश हो गई तो वह अपने घर लौट रही थी। तभी राजमहल में एक सैनिक ने उसे तेनाली रामा से मिलने की सलाह दी। रोते रोते माली की पत्नी तेनाली रामा के घर पहुंची और अपने पति को मिले मृत्युदंड के बारे में बताया। तेनाली रामा ने उसे किसी भी तरह से समझा बुझाकर अपने घर भेज दिया। अगले दिन सुबह माली की पत्नी चौराहे पर एक बकरी को डंडे से पीट रही थी। यह वही बकरी थी जिसने वह सुनहरा फूल खा लिया था। जब नगरवासियों ने यह देखा कि माली की पत्नी की मार से बकरी बेचारी अधमरी सी हुई जा रही है तो गांव वासियों ने कोतवाल को बुलवाया। विजयनगर में पशुओं के साथ ऐसा क्रूरतापूर्ण व्यवहार सख्त मना था। ऐसे करते करते यह मामला महाराज के सामने तक जा पहुंचा। महाराज ने जब माली की पत्नी से इसका कारण पूछा तो उसने बताया कि इस बकरी के कारण ही तो मेरा संसार उजड़ने वाला है, मेरे बच्चे अनाथ होने वाले हैं, मैं विधवा होने वाली हूँ, तो क्या मैं इस बकरी के साथ ऐसा व्यवहार भी ना करूँ? महाराज बोले, मैं तुम्हारी बात कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ। भला एक बकरी तुम्हारा घर कैसे उजाड़ सकती है? तो उसने बताया, महाराज, यह वही बकरी है जिसने आपका सुनहरा फूल खा लिया है, जिसके कारण मेरे पति को मृत्यु दंड मिला है। गलती तो इस बकरी की थी, लेकिन सज़ा मेरे पति को मिल रही है। असल में तो सज़ा इस बकरी को मिलनी चाहिए, इसलिए मैं इस बकरी को डंडे से पीट रही हूँ। अब महाराज को पूरी बात समझ में आ गई कि वास्तव में गलती माली की नहीं बल्कि इस बकरी की है, तो माली को सज़ा नहीं मिलनी चाहिए। तभी महाराज ने सैनिकों को आदेश देकर माली को आज़ाद कर दिया और माली की पत्नी को पूछा, तुम्हारे पास ऐसी युक्ति कहाँ से आई कि तुमने मुझे मेरी गलती का एहसास भी करा दिया और अपने पति की जान भी बचा ली? माली की पत्नी ने जवाब दिया, महाराज, मुझे तो रोने के अलावा कुछ सूझ नहीं रहा था। ये सब तो मुझे पंडित तेनाली रामा ने करने को बोला था। महाराज कृष्णदेव राय को एक बार फिर तेनाली रामा पर गर्व महसूस हुआ और तेनाली रामा को इस बुद्धिमत्ता के कार्य के लिए बहुत सारा पुरस्कार भी दिया गया।
इसी प्रकार की अन्य व्रत एवं पौराणिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुंचाकर धर्म लाभ प्राप्त कर सकें।